हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका IR GK classes के इस यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि थंबनेल पे आपने देखा होगा, जो आज अपने टॉपिक रहने वाला है वो रहने वाला है भारत के जो भूगोल है उसकी एक सीरीज चालू की शॉर्ट वीडियो की। ठीक है, मैंने इससे पहले एक सीरीज चालू करके रखी है जिसमें जो महेश बर्णवाल बुक है उसमें के मैराथन क्लासों को लिया जा रहा है। मैंने एक वीडियो अपलोड कर ली है जो स्थिति विस्तार की थी, लेकिन ये जो वाली सीरीज चालू की इसमें शॉर्ट वीडियो की क्लासें रहेगी, 30 से 35 मिनट की, 20 मिनट की क्लासें रहेगी और इसमें टुकड़े टुकड़े में पूरी ही आपके भारत का जो भूगोल है, ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी, उसको कवर किया जाएगा। लेकिन अगर आपको काफ़ी डिटेल से ही पढ़ना है इन चीज़ों को और साथ में पॉइंट से नोट्स बनाते हुए पढ़ना है तो इससे पहले जो मैराथन क्लासें चल रही है उनको भी आप देख सकते हो, जो कि RS mains के लिए, UPSC mains के लिए, तो क्योंकि वो जो नोट्स हैं वो RS mains के ही नोट्स बनाए हुए हैं, तो उनसे लिया हुआ है ये महेश बर्णवाल की बुक को कम्प्लीटली फॉलो करके। तो अपने टॉपिक पे आ जाते हैं, वो है भारत की स्थिति और विस्तार की बात करते हैं अपन। तो सबसे पहले हो जाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे जो है ये भारत की स्थिति और विस्तार की बात करें तो पहले तो ये समझ लेते हैं कि अक्षांश रेखाएं क्या होती है और देशांतरीय रेखाएं क्या होती है। देखो, भूमध्य रेखा के समानांतर खींची गई काल्पनिक रेखाओं को अक्षांश रेखाएं लेटीट्यूड लाइन कहा जाता है। इसी तरह यहाँ देखें तो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखाओं को देशांतर कहते हैं। तो अब समझना हमें कि अक्षांश रेखाएं क्या है और देशांतर क्या है। तो देखो, ये रही आपकी, इस लाइन को देखा जाए आपकी यहाँ से यहाँ तक की इन लाइनों को देखा जाए तो ये आपकी अक्षांश है, ये सारी क्या है, अक्षांश हो जाएगी। इस तरह से यहाँ से पूरी आपकी ये अक्षांश रेखाएं होती हैं। और ये वाली जो रेखाएं होती हैं आपकी, यहाँ से अपन दूसरा कलर यूज कर लेते हैं इसमें, ये वाली जो रेखाएं होती हैं वो आपकी देशांतर रेखाएं होती है। क्या होती है, इस तरह से होती है, ये इस तरह से होती है, वो आपकी देशांतर रेखाएं होती है। ठीक है, अब अपन बात करते हैं कि क्या दे रखा है। यहाँ से अपन इसको देख लेते हैं। ये 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांश दे रखा है, 23.5 डिग्री, 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांश। ये आपकी कर्क रेखा है, क्या हो जाएगी, कर्क रेखा। ये 0 डिग्री दे रखा है, 0 डिग्री अक्षांश है। ठीक है, 0 डिग्री अक्षांश पे, 0 डिग्री अक्षांश, ये आपका 0 डिग्री अक्षांश है, ये आपकी भूमध्य रेखा है। तो भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा कितने डिग्री अक्षांश पे स्थित है? तो भूमध्य रेखा आपकी 0 डिग्री अक्षांश पे स्थित है। कर्क रेखा की बात करें तो कर्क जो रेखा है आपकी वो 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांश पे कर्क रेखा है, 0 डिग्री अक्षांश पे आपकी भूमध्य रेखा है। और अपन बात करें तो 23.5 डिग्री दक्षिणी अक्षांश, साउथ दे रखा है ये, तो दक्षिणी अक्षांश है वो आपकी मकर रेखा हो जाएगी। क्या हो जाएगी? मकर रेखा हो जाएगी। यहाँ से अपन देखें तो ये जो हो जाएगी वो हो जाएगा आपका कर्क रेखा, 23.5 डिग्री उत्तरी का अक्षांश कर्क रेखा है, 0 डिग्री अक्षांश पे आपका भूमध्य रेखा है। इसके बाद 23.5 डिग्री दक्षिणी अक्षांश की बात करें तो आपकी वो मकर रेखा हो जाएगी। क्या हो जाएगा? मकर रेखा हो जाएगी। अब यहाँ से अपन देखें तो ये वाली जो लाइन है आपकी, ये वाली जो लाइन रहेगी 0 डिग्री देशांतर है, 0 डिग्री देशांतर, और 0 डिग्री देशांतर को ही आपकी हाँ यहाँ देखिए तो ये देशांतर की मानक सीमा ये है, तो ये आपके पूरे देशांतर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? देशांतर। अब देखें कि भारत की स्थिति की बात करें तो उत्तरी गोलार्ध और पूर्वी देशांतर में स्थित है, यानी उत्तर पूर्वी भारत देखें तो विश्व में गोलार्ध की देखें तो उत्तरी गोलार्ध में, देशांतर देखें तो पूर्वी देशांतर में है। अब इसको एक बार थोड़ा रफ करके वापस देख लेते हैं, भारत की स्थिति को अपन देख लेते हैं। यहाँ देखें तो ये तो रहा दक्षिण में, तो यहाँ उत्तरी गोलार्ध में भारत देखो, यहाँ से ये जो 0 डिग्री अक्षांश दे रखा है आपका, इस 0 डिग्री अक्षांश के उत्तर में स्थित है। कहाँ है? तो उत्तर में। तो भारत गोलार्ध की दृष्टि से नहीं, उत्तरी गोलार्ध में कहाँ पे हो जाएगा? उत्तरी गोलार्ध में। इसके बाद ये वाला जो भाग है वो आपका पश्चिमी भाग है, कौन सा है? सॉरी, ये वाला आपका पूर्वी भाग हो जाएगा, ये वाला आपका पूर्वी भाग है, पूर्वी, और ये आपका पश्चिमी, ये आपका उत्तर और ये आपका दक्षिण। तो इसके हिसाब से भारत ये रहा। इस स्थिति में देखें तो भारत उत्तरी गोलार्ध और पूर्वी देशांतरी स्थिति हो जाएगी। तो यहाँ से भारत की स्थिति विस्तार की बात करें तो अक्षांश रेखा होगी, ठीक है, ये आपकी देशांतरी रेखा होगी 23.5 डिग्री उत्तर में देखें तो कर्क, दक्षिण में देखें तो आपका क्या हो जाएगा? मकर रेखा, और बीच में देखें 0 डिग्री भूमध्य रेखा हो जाएगी। भारत उत्तरी गोलार्ध में है और पूर्व की है, देशांतर की स्थिति पूर्व में है तो पूर्वी देशांतर बोल देंगे। अगले पेज पे आ जाते हैं अपन।
अब देखते हैं भारत का क्षेत्रफल और सामान्य जानकारी की बात कर लेते हैं अपन। नेक्स्ट है आपका भारत का क्षेत्रफल और सामान्य जानकारी। तो यहाँ देखिए अपन सबसे टू the point पढ़ते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का 7वां बड़ा देश है। क्षेत्रफल की दृष्टि से देखें तो भारत विश्व का 7वां बड़ा देश है। अब बात करें, देखो 7 बड़े देश कौन कौन से हैं? रूस, कनाडा, चीन, अमेरिका, ब्राजील और ऑस्ट्रेलिया। ये 6 बड़े देश है भारत से। ये रूस हो जाएगा, नंबर 2 कनाडा, नंबर 3 चीन, फोर्थ पे आपका अमेरिका, पांचवें पे ब्राजील, छठे पे ऑस्ट्रेलिया और सातवें पे भारत आ रहा है। नंबर 7 पे भारत आ रहा है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का 7वां बड़ा देश है। 6 बड़े देश लाइन से लिखे हुए हैं, रूस, कनाडा, चीन, अमेरिका, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया और भारत है। इसके बाद बात करें नंबर 2 पॉइंट की, भारत का क्षेत्रफल कितना है? तो भारत का क्षेत्रफल है 32,87,263 वर्ग किलोमीटर। कितना हो जाएगा? 32,87,263 वर्ग किलोमीटर हो जाएगा। जनसंख्या की दृष्टि से यहाँ तीसरा पॉइंट देखें तो जनसंख्या की दृष्टि से भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश है। ठीक है, यहाँ जनसंख्या की दृष्टि से देखें तो भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश हो जाएगा। पहला चीन है, दूसरा भारत है और तीसरा अमेरिका है। यहाँ देखें फोर्थ पॉइंट की बात करें, भारत का क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व के क्षेत्रफल का कितना है? यानी जो क्षेत्रफल है 32,87,263 वर्ग किलोमीटर है, वो विश्व के कुल क्षेत्रफल का 2.4 या 2.42% रखता है। यानी इतना भूभाग भारत रखता है विश्व का। और इसके बाद नंबर फिफ्थ पॉइंट देखें, भारत की जो जनसंख्या है कितनी, 2011 के आंकड़ों के अनुसार तो 121 करोड़ है। कितनी है? 121 करोड़ है। तो इसके आधार पे बात करें तो जनसंख्या संपूर्ण विश्व की 17.5 करोड़ है। यानी भारत की जो जनसंख्या है कितनी, भारत की 121 करोड़ जो 2011 के आंकड़ों के अनुसार जनसंख्या है वो विश्व की कुल जनसंख्या का 17.5% रखती है। लेकिन अभी जो 2022 में जनसंख्या की नई रिपोर्ट आई, विश्व जनसंख्या रिपोर्ट के हिसाब से देखा जाए तो भारत है वो चीन से भी आगे निकल गया है। भारत नंबर फर्स्ट पे आने वाला है अब, और भारत की जनसंख्या 142 करोड़ हो गई है। कितनी? 101 रिपोर्ट के अनुमान बताया गया है कि 2021 से 22 की जो जनगणना है होने वाली है उसमें देखें तो भारत की जनसंख्या 142 करोड़ है। कहीं ना कहीं चीन से 30 लाख जनसंख्या ज्यादा है। चीन से कितनी ज्यादा है? 30 लाख। हम थोड़ा स्पीड्स में ले रहे हैं टॉपिक को ताकि बहुत ही कम समय में कंटेंट पूरा कंप्लीट हो जाए। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का 7वां बड़ा देश हो गया। रूस, कनाडा, चीन, अमेरिका, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया और भारत। भारत 7वें नंबर पे है। भारत का क्षेत्रफल 32,87,263 वर्ग किलोमीटर में है। जनसंख्या की दृष्टि से भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश है क्योंकि चीन की जनसंख्या ज्यादा है। 2011 के जनगणना के अनुसार देखिए भारत की 2011 के अनुसार 121 करोड़ है।
और कुल विश्व का कितना रखता है तो 17.5% रखता है। वर्तमान में देखिए 2022 की रिपोर्ट के अनुसार तो 142 करोड़ के आसपास जनसंख्या हो जाएगी, जो कि कहीं ना कहीं चीन से 30 लाख जनसंख्या भारत में ज्यादा होने वाली है। भारत का क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व के क्षेत्रफल का 2.42% रखता है और इसकी जनसंख्या संपूर्ण विश्व की जनसंख्या क्या ये हो गया आपका। हाँ, यहाँ से देखो उत्तर से दक्षिण का विस्तार, पूर्व से पश्चिम का विस्तार, यानी भारत की लंबाई बात करें तो ये भारत की लंबाई है, ठीक है। यहाँ अपन भारत की पूर्ण लंबाई की बात कर लेते हैं तो भारत की लंबाई है 3214 किलोमीटर, यानी 3214 याद रख सकते हैं इस तरह से। भारत की जो लंबाई है वो भारत की लंबाई कितनी हो जाएगी तो भारत की लंबाई है 3214 किलोमीटर, 3214 किलोमीटर। और भारत की जो चौड़ाई है, देखो ये आपका उत्तरी बिंदु है और ये आपका दक्षिण बिंदु है। कौन सा है? दक्षिण, ना कि दक्षिणतम। भारत का दक्षिणतम बिंदु यहाँ अंडमान निकोबार द्वीप में है। ये आपका पश्चिम बिंदु है और ये आपका पूर्वी बिंदु है। तो भारत की कुल लंबाई कितनी हो जाएगी तो भारत की हमसे कुल लंबाई देखें तो 3214 बोल सकते हैं, यानी अपन देख सकते हैं 3200 किलोमीटर हो जाएगी। कितनी? 3000। और पश्चिम से है ना, पश्चिम से और पूर्व की कुल चौड़ाई कितनी है तो 3933 किलोमीटर, 3933, 29 33 याद कर ले अपन। तो यहाँ से लंबाई चौड़ी हो गई। उत्तरी बिंदु से दक्षिणी बिंदु की लंबाई, मतलब यहाँ से यहाँ तक की अपन लंबाई की बात करें तो भारत की लंबाई 32 14 3214 किलोमीटर। चौड़ाई है वो आपकी चौड़ाई कितनी हो जाएगी? 29 33 हो जाएगी। हाँ, अब बात करते हैं भारत का जलीय और स्थलीय सीमा की बात कर लेते हैं अपन, है ना। इसको थोड़ा सा अपन छोटा कर लेते हैं ताकि आपको दिखेगा ये। चलो ठीक है, ये यहाँ देखें भारत की जलीय और स्थलीय सीमा की बात करते हैं तो भारत की स्थलीय सीमा है वो कुल सीमा कितनी है? 15,200 किलोमीटर। भारत की कुल स्थलीय सीमा की बात करें तो 15,200 किलोमीटर है। और यहाँ से मैं अपन हाईलाइट कर लेते हैं भारत की स्थलीय सीमा को, जो देखें अपन, यहाँ से ये रही, यहाँ से यहाँ तक नेपाल, चीन, ये नेपाल हो गया, ठीक है, ये भूटान वाला भाग हो गया आपका इतना, ठीक है, और ये बांग्लादेश वाला हो गया है इतना इलाका आपका, म्यांमार, इतना जो भाग है वो आपका क्या है, वो आपकी स्थलीय सीमा है, यानी अन्य देशों के साथ में लगने वाली जो स्थलीय सीमा है वो आपकी कुल स्थलीय सीमा कितनी हो जाएगी। तो भारत की कुल स्थलीय सीमा की अगर अपन बात कर लेते हैं तो भारत की कुल स्थलीय सीमा 15,200 किलोमीटर है। कितनी है?
कुल स्थलीय सीमा 15,200 किलोमीटर है। ये पॉइंट क्लियर हुआ आपने, ये पूरी टोटल बता दी। ये कितनी है आपकी 15,200 किलोमीटर, कितनी हो जाएगी 15,200 किलोमीटर होगी। इसके बाद बात करें तो भारत की मुख्य भूमि की जलीय भाग की लंबाई या ये है 6100 किलोमीटर। कितनी है 6100 किलोमीटर। यानी अपन देखें आपका जलीय भूमि बोली गई है तो लगभग यहां से बोल ले अपन ये वाला भाग, ठीक है, ये कितना बताया गया है इन्होंने 6100 किलोमीटर, ठीक है, 6100 किलोमीटर बताया है। इसके बाद भारत की कुल जलीय सीमा कितनी है, तो भारत की कुल जलीय सीमा है 7516.6 किलोमीटर, ठीक है। अब कुल में क्यों शामिल कर दिया, क्योंकि यहाँ पे जो अंडमान निकोबार द्वीप है आपके, ये जो अंडमान निकोबार द्वीप है इनकी, और यहाँ पे जो लक्षद्वीप है आपका, यहाँ पे जो लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप है ना, लक्षद्वीप, और यहाँ पे अंडमान एंड निकोबार, अंडमान एंड निकोबार, इनकी जो टोटल लेंथ है ये 6100 के अलावा जो भी बाकी बचता है आंकड़ा, लगभग 1516 के समथिंग जो आंकड़ा बच रहा है आपका, तो वो किसका रहेगा, वो आपका अंडमान और निकोबार द्वीप का रहेगा। एक बार पूरी वापस देख लेते हैं तीनों पॉइंट को अपन। भारत की स्थलीय सीमा की बात करें तो ये गुजरात मतलब इस ये वाला भाग है, यहाँ से इतना अपन ले सकते हैं, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये कुल स्थलीय सीमा है जो कि अन्य पड़ोसी देशों के साथ में लगती है, 15,200 किलोमीटर में है। इसके बाद मुख्य भूमि का जलीय भाग, तो ये भाग आपका यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, गुजरात से लेके आपका ये पश्चिम बंगाल तक का जो भाग है, उड़ीसा ऊपर से पश्चिम बंगाल इतना भाग है वो 6100 किलोमीटर है। कितना, 61। लेकिन कुल जलीय सीमा की बात करें तो ये है 7516.6 किलोमीटर, क्योंकि यहाँ से लक्षद्वीप समूह और अंडमान निकोबार द्वीप समूह की जो टोटल किलोमीटर की लंबाई है उनको भी इसमें इंक्लूड किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट यहाँ से देख लेते हैं, भारत की सबसे बड़ी जलीय सीमा गुजरात राज्य के साथ लगती है, ये 1234 किलोमीटर लगती है। कितनी लगती है तो मैं बता दूं यहाँ से 1234 किलोमीटर लगती है। यानी भारत का वो राज्य जो समुद्र के साथ में या भारत सर्वाधिक सीमा बनाता है, यानी ये यहाँ से लेके सर क्रीक से लेके यहाँ से यहाँ तक का जो भाग है ये लगभग 1234 किलोमीटर, यानी गुजरात सर्वाधिक तटीय सीमा बनाता है। गुजरात क्या करता है, सर्वाधिक तटीय सीमा बनाता है। इसके बाद बात करें तो भारत का वो राज्य जो सबसे कम तटीय सीमा या समुद्र के साथ बनाता है तो वो है आपका गोवा। कौन सा है? गोवा है, जो मात्र 160 किलोमीटर की सीमा बनाता है तटीय सीमा। तो सर्वाधिक सीमा कौन बनाता है?
भारत की सबसे लंबी जलीय सीमा वाला राज्य गुजरात है, 1234 किलोमीटर। सबसे कम बनाता है गोवा, कितना मतलब गोवा बनाता है 160 किलोमीटर की। नेक्स्ट पॉइंट देखें तो भारत की सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय स्थलीय सीमा लगती है तो वो बांग्लादेश के साथ में लगती है। किसके साथ में? बांग्लादेश में। ये लगती है 4096 किलोमीटर। कितनी लगती है? 4096 किलोमीटर। यानी भारत की सबसे ज्यादा, ठीक है, भारत की सबसे ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय स्थलीय सीमा ये वाली सीमा, ठीक है, यहां से अपन इसको देख लेते हैं, ये वाली, ठीक है, ये वाली जो सीमा लग रही है यहाँ से ये सबसे ज्यादा है, कितनी है? 4096 किलोमीटर है। ये बांग्लादेश की सीमा सर्वाधिक भारत के साथ में लगती है। और सबसे कम बात करें तो भूटान की लगती, सॉरी यहाँ भूटान की नहीं, अफगानिस्तान की लगती है, 106 किलोमीटर। कितनी लगती है? सबसे कम सीमा बनाने वाला कौन है? तो वो अफगानिस्तान है, 106 किलोमीटर। सबसे अधिक सीमा बनाने वाला है तो बांग्लादेश 4096 किलोमीटर की सीमा बनाता है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ से अपन देख लेते हैं, भारत के 9 राज्य, कितने राज्य? भारत के आपके 9 राज्य और 4 केंद्र शासित प्रदेश जिनकी जलीय सीमा है। देखो गुजरात, गुजरात के बाद में अपन बात करें तो महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद में बात करें तो गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। तो ये इस तरह से चलते हैं भाई। ये आपका हो गया जी जे, देखो ये गुजरात, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद में देखो यहाँ दे रखा आपका इतना भाग रहे हुआ गोवा का, फिर कर्नाटक, कर्नाटक के बाद में केरल, केरल के बाद में ये तमिलनाडु, तमिलनाडु के बाद में आपका आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद में उड़ीसा, उड़ीसा के बाद में पश्चिम बंगाल। ये लाइन से 9 राज्य दे रखे हैं, 5 तो इस साइड है और 4 इस साइड है, तो कुल 9 राज्य हो गए। कितने राज्य हो गए? 9 राज्य हो चुके हैं। इसको एक बार मैं वापस यहाँ से आपको समझा देता हूँ। इन राज्यों को आप देख सकते हो वापस। देखो ये आपका नंबर 1 गुजरात हो गया, नंबर 2 महाराष्ट्र हो गया, यहाँ पे 3 गोवा हो गया, ये आपका नंबर 4 कर्नाटक हो गया, ये आपका केरल हो गया, केरल के बाद में तमिलनाडु, तमिलनाडु के बाद में ये वाला भाग 7वें नंबर का आंध्र प्रदेश, ये आपका उड़ीसा हो गया, उड़ीसा के बाद में नंबर 9 पे आपका पश्चिम बंगाल हो गया। इस तरह से लाइन में याद करना है, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, केरल के बाद में आपका तमिलनाडु, तमिलनाडु के बाद में आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद में उड़ीसा, उड़ीसा के बाद में पश्चिम बंगाल। इस तरह से लाइन से ही चलते हैं, ठीक है। और साथ में ही अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, पुदुचेरी या पांडुचेरी, दमन दीव, ठीक है। तो दमन दीव वाला इलाका यहाँ पे हो जाएगा आपका थोड़ा बहुत इलाका, ठीक है। ये जो है ये आपका 4 जिले हैं इनकी, ठीक है। ये 4 जिलों को अपन अलग से पढ़ेंगे क्योंकि देखो आपको इतना याद रखना है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह हो गया, फिर लक्षद्वीप हो गया, दमन दीव हो गया और पुडुचेरी। ये 4 केंद्र शासित प्रदेश है जिनकी जलीय सीमा गिनी जाती है।
हाँ, भारत की स्थिति और विस्तार की बात करते हैं हम। अब भारत की स्थिति और विस्तार की बात कर लेते हैं। देखो, भारत का मुख्य भाग 4 डिग्री उत्तरी अक्षांश से 37 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक तथा 68 डिग्री 7 मिनट पूर्वी देशांतर से 97 डिग्री पूर्वी देशांतर के बीच में। तो मैं यहाँ आपको लिख देता हूँ, ये आपका दक्षिणी बिंदु कितना है, 8 डिग्री 4 मिनट की बात करें, 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश है ना, मिनट नहीं लिखते हैं अपन, उत्तरी अक्षांश, ठीक है। ये आपका उत्तरी बिंदु उत्तरतम बिंदु है, उत्तरी बिंदु सबसे ऊपर वाला है ना। ये है आपका कितना, 37 डिग्री 6 मिनट। इसके बाद में अपन यहां से बात कर लेते हैं, एक पॉइंट ये हो जाएगा आपका, एक पॉइंट यहाँ हो जाएगा, फिर नेक्स्ट पॉइंट यहाँ देख लें और नेक्स्ट पॉइंट एक यहाँ देख लें। तो यहाँ से अपन इसको मेजर करते हैं यूँ, तो ये है 97 डिग्री 25 मिनट और ये है आपका 68 डिग्री 7 मिनट। ये आपका पश्चिमी बिंदु है, ठीक है, ये आपका पूर्वी बिंदु रहेगा। यहाँ से अपन नाम लिख लेते हैं, ये आपका हो जाएगा इंदिरा कॉल, जम्मू एंड कश्मीर, पूर्वी बिंदु किबूथ या किबिथू आता है, ये आपका अरुणाचल प्रदेश में। ये आपका आता है गौहर मोती जी जे गुजरात में आता है। दक्षिणी बिंदु ये आपका आता है कन्या कुमारी। देखो एक मिनट, इसको थोड़ा सा अपन वापस ले लेते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट कुछ और पॉइंट लिखना है। ये है आपका कन्या कुमारी TN Tamil Nadu, ठीक है। देखो भारत का उत्तरी बिंदु 37, देखो यहाँ से देखिए दक्षिणी बिंदु, भारत का दक्षिणी बिंदु 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश से चालू होता है और ये रहा आपका, ठीक है, 37 डिग्री 7 मिनट उत्तरी बिंदु है। तो ये कितना है, 37 डिग्री 6 मिनट, जो कि इंदिरा कोल जम्मू कश्मीर में है। तो भारत का उत्तरतम बिंदु कहाँ है? जम्मू कश्मीर के इंदिरा कोल में है, जो कि 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश पे स्थित है। भारत का दक्षिणी बिंदु कहाँ है? तो भारत का दक्षिणी बिंदु है वो तमिलनाडु में कन्याकुमारी पे है। तमिलनाडु में कन्याकुमारी है, उस जगह पे है भारत का दक्षिण बिंदु। 8 डिग्री 4 मिनट है। कितना है? 8 डिग्री 4 मिनट। लेकिन भारत का दक्षिणतम बिंदु देखिए थोड़ा सा नीचे, इससे थोड़ा नीचे अगर बनाए, यहाँ जगह नहीं, मैं यहाँ बना रहा हूँ, ये आपका है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, भारत के नीचे स्थित है। यहाँ लिखता हूँ 6 डिग्री 45 मिनट, 6 डिग्री 45 मिनट उत्तरी अक्षांश, 6 डिग्री 45 मिनट उत्तरी अक्षांश है, 6 डिग्री 45 मिनट उत्तरी अक्षांश है। ये भारत का दक्षिणतम बिंदु है। क्या है? दक्षिणतम, सबसे नीचे, लेकिन ये मुख्य भूमिका नहीं है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह ग्रेट निकोबार में स्थित है, ये दक्षिणतम बिंदु। भारत का पश्चिमी बिंदु है गोहर मोती गुजरात या गोहर माता गुजरात से चालू होता है, 68 डिग्री 37 मिनट से चालू होके जो ये पश्चिमी बिंदु पहुंचता है। और यहाँ से है पूर्वी बिंदु किबुथु या किबिथु अरुणाचल प्रदेश में है, जो कि आपका पूर्वी बिंदु है। ठीक है, क्या हो जाएगा? ये आपका पूर्वी बिंदु हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट देखो, यही दे रखा भारत का मुख्य भूमि से भूभाग। तो ये मैप पूरा मैंने बना दिया है, इस मैपिंग को अच्छे तरह से आप याद रखें। अगले पेज पे आ जाते हैं अपन। अब भारत की मानक समय रेखा की बात करते हैं। नेक्स्ट जो अपना है वो भारत की मानक समय रेखा आ गया है। यहाँ देखें, भारत में इलाहाबाद के नैनी के समीप से गुजरने वाली 82.5 डिग्री पूर्वी देशांतर के स्थानीय समय को भारतीय मानक समय रेखा कहा जाता है। भारतीय मानक समय रेखा GMT से 5.5 घंटा आगे है। 82.5 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा भारत के 5 राज्यों से होकर गुजरती है। अब आइए इसको मैप से देख लेते हैं। देखो, ये मैंने बता रखा था, इस तरह से जो आड़ी लाइनें रहती है ग्लोब में या वर्ल्ड के जो मैप होता है उसमें इस तरह से अगर लाइनें हैं, ये लाइनें हैं तो ये अक्षांश है। क्या है? अक्षांश। लेकिन इस तरह से जो लाइनें रहती है वो आपकी देशांतर रहती है। कौन सी रहती है? तो देशांतर वाली रेखाएं रहती है। और अक्षांशों का उपयोग होता है वो वहां की जलवायु निर्धारण में किया जाता है, यानी वहां पे किस तरह का वातावरण रहेगा वो अक्षांशों में। लेकिन याद रखना देशांतर का उपयोग, कभी भी याद रखना जो देशांतर का उपयोग होता है, देशांतर का उपयोग, देशांतर का उपयोग बात करें तो समय की गणना, समय की गणना करने में देशांतर का उपयोग होता है, वो समय की गणना करने में किया जाता है। देशांतर का जो उपयोग हो जाएगा वो आपके समय की गणना करने में हो जाएगा। इसके बाद यहाँ से देख लें 82.5 डिग्री पूर्वी देशांतर, 82.5 डिग्री यहाँ पे दे रखा है पूर्वी देशांतर। यह पूर्वी देशांतर तो याद रखना कौन कौन सा देशांतर है, 82.5 डिग्री पूर्वी देशांतर भारत का मानक समय रेखा मानी जाती है। जो आपका ग्रीनविच जो विश्व में जिन समय रेखा की गणना की जाती है उससे कितने घंटे आगे है, तो ये 5.5 घंटे प्लस में चल रहा है भारत का जो समय है, ठीक है। और कितने राज्यों से, तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, इन राज्यों से अगर गुजरता है ये रहा, तो ठीक है, यहाँ से ये गुजर रही है। तो ये हो गया नंबर फर्स्ट पे आपका कौन, उत्तर प्रदेश हो गया नंबर फर्स्ट पे उत्तर प्रदेश। नंबर 2 पे लाइन से देखिए उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के बाद में मध्य प्रदेश, इसके बाद छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बाद उड़ीसा, उड़ीसा के बाद में आंध्र प्रदेश। तो इन 5 लाइन से हैं, इस लाइन से लिखे हुए हैं आपके उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। तो ये वाला पॉइंट हो गया भारत की मानक समय रेखा वाला पॉइंट कंप्लीट होता है। और आगे बढ़ते हैं अपन कर्क रेखा से गुजरने वाले राज्यों की बात करते हैं। तो भारत में कर्क रेखा कहाँ से कहाँ गुजरती है, कितने राज्य हैं, यहाँ देख लेते हैं अपन। देखो ये हम कर्क रेखा की बात करें, ये कर्क रेखा है, ठीक है, कहाँ से कहाँ गुजरती है या देख लेते हैं अपन कितने राज्यों से अगर गुजरती है। गुजरात सबसे पहले कर्क रेखा है, देखो कर्क रेखा नहीं 23.5 डिग्री, 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांश, 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांश को ही आपकी क्या बोला जाता है, कर्क रेखा बोला जाता है। क्या बोला जाता है, कर्क रेखा। स्टार्टिंग कहाँ से, गुजरात से प्रवेश करती है भारत में। यहाँ से देखा जाए तो नंबर 2 पे कौन है, राजस्थान, नंबर 3 पे मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद में बात करें तो ये वाला इलाका झारखंड हो गया आपका, ठीक है। तो यहाँ से देखिए अपन तो ये है आपका छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बाद में झारखंड, झारखंड के बाद में पश्चिम बंगाल, फिर त्रिपुरा और अंतिम में नंबर 8 पे मिजोरम है। तो हम बात करें कर्क रेखा पर भारत के कुल कितने राज्य हैं, तो भारत के कुल 8 राज्य गुजरते हैं, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो कर्क रेखा से गुजरने वाले राज्य हो चुके हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम हो गया। 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांश को क्या कहा जाता है, तो इसको कर्क रेखा कहा जाता है। क्या कहा जाता है, कर्क रेखा कहा जाता है। अब इसकी बात कर लेते हैं अपन।
कि सीमावर्ती और पड़ोसी देश कौन कौन से हैं। तो भारत के 7 सीमावर्ती देश हैं। भारत के कितने सीमावर्ती देश हैं? 7 सीमावर्ती देश हैं। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार। और भारत के 9 पड़ोसी देश भी है टोटल मिला के देखे सब कुछ तो है ना। तो एक सीमावर्ती देश में देखे तो सीमावर्ती देश कितने हो गए? 7, श्रीलंका और प्लस मालदीव, तो टोटल 9 हो गए। तो भारत के कुल पड़ोसी देश कितने हैं? तो भारत के कुल पड़ोसी देश तो आपके कितने हो जाएंगे? 9 हो जाएंगे। ये 9 है भारत के कुल पड़ोसी देश। लेकिन सीमावर्ती जो सीमा बनाते हैं मुख्य रूप से तो आपके 7 हो जाएंगे, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार। अब यहाँ से देख लें, भारत की सबसे लंबी सीमा मैंने पहले ही बता दिया था, सबसे लंबी सीमा बांग्लादेश के साथ में लगती है 4096 किलोमीटर। कितनी लगती है? तो 4096 किलोमीटर की सीमा लगती है और 96 किलोमीटर, यानी अफगानिस्तान की सीमा 106 किलोमीटर की लगती है, तो सबसे कम सीमा लगती है। भारत की सबसे लंबी सीमा बांग्लादेश के साथ में, भारत की सबसे कम सीमा, अंतरराष्ट्रीय सीमा की बात कर रहे हैं हम। हाँ, अब यहां से यहां देख ले अपन, यहां से यहां तक अपन बात करें, यहां से यहां तक की बात कर लेते हैं, तो ये पाकिस्तान है। कितना हो जाएगा पाकिस्तान? ठीक है, ये वाला इलाका आपका थोड़ा बहुत है, यहां से ये अफगानिस्तान है, फिर ये आपका चीन, ये नेपाल, ये आपका भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश। इस तरह से ये इन देशों की स्थिति है। मालदीव आपका यहाँ है और श्रीलंका आपका यहाँ है। तो ये मैप में भी दर्शा दिया कौन सा देश कहाँ पे है। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार, बांग्लादेश, श्रीलंका और मालदीव, ये दोनों तो कौन से हो जाएंगे? पड़ोसी देश। ठीक है, ये पड़ोसी देश है, ये भी पड़ोसी है लेकिन सीमा बनाते हैं, इसलिए इनको कहते हैं सीमावर्ती देश। इनको क्या करते हैं? सीमावर्ती देश कहते हैं। अगले पेज पे आ जाते हैं अपन। हाँ, अब बात करते हैं राज्यों की अंतर्राष्ट्रीय सीमा। कौन कौन से देश, मतलब कौन कौन से देशों के साथ में कौन कौन से भारत के राज्य किस तरह से सीमा बनाते हैं, उनकी बात अगर एक्चुअली अपन करें तो सबसे पहले पाकिस्तान को ले लेते हैं। 5 राज्यों से सीमा बनाता है, गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर, then Ladakh.
अब देखना कि कहाँ से कहाँ किस तरह से है। तो सबसे स्टार्टिंग अगर नीचे से बात कर ले तो कोई स्टार्टिंग अगर ऊपर से ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सबसे फर्स्ट रहेगा ये लद्दाख रहेगा, ठीक है। तो ये लद्दाख आ गया, पांचवें नंबर पे बात कर लेते हैं। सबसे ऊपर आपका लद्दाख है। अगर इसकी नंबरिंग अगर उल्टी कर लेते हैं, चलो इसको एक बार रफ कर लेता हूँ मैं वापस। तो नंबर फर्स्ट पे अगर देखें तो कौन बना रहा है, लद्दाख बना रहा है सीमा। इसके बाद कौन बना रहा है, यहाँ से यहाँ तक देखें अपन एक्चुअल में, तो नंबर 2 पे आपका कौन हो जाएगा, जम्मू कश्मीर हो जाएगा। नंबर 2 पे कौन हो जाएगा, जम्मू कश्मीर। नंबर 3 पे ये रहा आपका पंजाब, ये आपका जम्मू कश्मीर, ये आपका लद्दाख, ये आपका पंजाब। इसके बाद नंबर 4 पे राजस्थान, ठीक है, ये पूरी ये राजस्थान की रेखा ये है 1040 किलोमीटर वाली, ठीक है, ये आपका नंबर 4 राजस्थान हो जाएगा, ठीक है। और नंबर लास्ट अंतिम में कौन है आपका, ये वाला नंबर 5 हो जाएगा आपका गुजरात। तो इस तरह से पाकिस्तान के साथ भारत के कितने राज्य सीमा बनाते हैं, तो पाकिस्तान के साथ में भारत के 5 राज्य सीमा बनाते हैं। आपका लद्दाख हो जाएगा, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान और गुजरात। इस तरह से पांचों लाइन से दर्शाए गए हैं। यहाँ से देख लो आप, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। ये सरक्रीक वाली लाइन है एक्चुअल में, देखें यहाँ से तो अपन देख सकते हैं ये थोड़ा विवादित चल रहा है सरक्रीक वाला एरिया। तो यहाँ से देख ले, यहाँ से इतना, ठीक है, ये हो गया आपका टोटल 5 राज्यों के साथ में सीमा बनाता है। अगले देखें तो बांग्लादेश की बात कर लेते हैं अपन, तो 5 राज्यों के साथ में सीमा बनाता है बांग्लादेश। असम, मेघालय, त्रिपुरा, सॉरी मिजोरम, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल। अब देख लेना कितने किस तरह से राज्य हैं। तो ये तो रहा आपका बांग्लादेश, ये रहा आपका बांग्लादेश की बात हो चुकी है। यहाँ से बांग्लादेश ले लिया हमने। इसके बाद यहाँ देखिए सबसे पहले किसकी बात करी हमने, असम की बात की है, किसकी, तो ये रहा असम 2 बार सीमा बनाता है, इतना याद रखना, असम 2 बार सीमा बनाता है। असम कितने बार सीमा बनाता है, असम 2 बार बनाता है। क्यों, एक बार तो ये रही और दूसरी बार ये रही, तो असम हो गया। असम के बाद में हम देखें तो मेघालय हो गया, मेघालय के बाद में आपका ये वाला मिजोरम हो गया। देखो असम हो गया नंबर 1 पे, 2 पे आपका ये हो गया, 3 पे आपका मिजोरम, मिजोरम के बाद में ये रहा त्रिपुरा, त्रिपुरा के बाद में आपका ये रहा पूरा पश्चिम बंगाल वाला एरिया, ये पूरा आपका पश्चिम बंगाल हो गया नंबर 5 पे। तो बांग्लादेश के साथ में भारत के 5 राज्य सीमा बनाते हैं। असम 2 बार सीमा बनाता है, मेघालय, त्रिपुरा, सॉरी मिजोरम, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल, इस तरह से ये और सर्वाधिक सीमा बनाता है तो पश्चिम बंगाल बनाता है। अगर बांग्लादेश के साथ में सर्वाधिक सीमा पूछी जाए तो सर्वाधिक सीमा कौन सा राज्य बनाएगा, तो भारत का पश्चिम बंगाल सर्वाधिक सीमा बनाता है बांग्लादेश के साथ में।
इसके बाद में हम बात करते हैं नेपाल की बात कर लेते हैं और भूटान की बात कर लेते हैं। तो नेपाल 5 राज्य से सीमा बनाता है, उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। इतने राज्य हैं जो कि नेपाल से सीमा बनाते हैं। तो यहाँ से देखें ये वाला नेपाल का इलाका हो गया। तो यहाँ से अपन देखें तो यहाँ से सीमा कौन बनाता है, नंबर 1 पे उत्तराखंड बना रहा है। उत्तराखंड के बाद में ये वाला सीमा बना रहा है आपका उत्तर प्रदेश। कौन बना रहा है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के बाद में हम देखें तो उत्तर प्रदेश हो गया, उत्तराखंड। ये रहा नंबर 3 पे बिहार आपका, यहाँ दिख नहीं रहा है तो एक्चुअल में एरो करके लिख लेता हूँ। तो ये नंबर 3 पे आपका बिहार हो गया। बिहार के बाद में कौन बचा? पश्चिम बंगाल। तो यहाँ से देखिए आप ये वाला भाग चल रहा है ये, ठीक है, यहाँ से यूं चल रहा है, ये नेपाल के साथ सीमा बना रहा है पूरा। तो नंबर 4 पे आपका पश्चिम बंगाल और ये रहा आपका सिक्किम नंबर 5 पे। तो इस तरह से सारे देश, सारे राज्य बता दिए। देखो यहाँ से उत्तराखंड सीमा बता रहा है ये वाला, ये उत्तराखंड सीमा बना रहा है, ठीक है। ये उत्तर प्रदेश सीमा बना रहा है, ये वाली पूरी सीमा उत्तर प्रदेश बना रहा है। ये आपका सिक्किम सीमा बना रहा है। इसके बाद में ये वाली जो सीमा है, इतनी सीमा, ये आपका कौन बना रहा है? बिहार बना रहा है। बिहार के बाद में देखें तो पश्चिम बंगाल, यहाँ से लेके यहाँ तक चल रहा है। ये वाला भाग इतना जो यहाँ जो भाग था वो किसके साथ? नेपाल के साथ में सीमा बनाता है। तो नेपाल के साथ में भारत के 5 राज्य उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल और सिक्किम सीमा बनाते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं भूटान। ये रहा आपका भूटान। भूटान के साथ में 4 राज्य सीमा बनाते हैं, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम और पश्चिम बंगाल। तो देखो एक तो नंबर फर्स्ट पे अपन ने लिया सिक्किम, ये रहा, यहाँ से सीमा बना रहा है इतनी, ठीक है। इसके बाद में असम बना रहा है, ये रही असम की सीमा, तो नंबर 2 पे आपका असम हो गया। इसके बाद में हम देखें अरुणाचल प्रदेश, ये रहा, ये अरुणाचल प्रदेश सीमा बना रहा है, इतनी सीमा अरुणाचल प्रदेश बना रहा है। इसके बाद में यहाँ से ये वाला भाग देखें तो ये वाला भाग आपका किसका हो गया? पश्चिम बंगाल का। तो 4 राज्य भूटान के साथ में, ये वाला जो देश है वो आपका भूटान है, ठीक है। जो व्हाइट कलर में दे रखा है वो आपका भूटान देश है। भूटान देश के साथ में ये आपका सिक्किम, नंबर फर्स्ट में मैंने बता दिया सिक्किम यहाँ से सीमा बना रहा है, ठीक है। असम ये सीमा बना रहा है, इतनी सीमा जो बना रहा है वो आपका कौन? पश्चिम बंगाल बना रहा है, ये वेस्ट बंगाल लिखा हुआ है ये वाला, ठीक है। इसके बाद में ये वाली जो सीमा थोड़ी बहुत बचती है यहाँ से वो अरुणाचल प्रदेश सीमा बनाता है। तो भूटान के साथ में भारत के 4 राज्य सीमा बनाते हैं। नेक्स्ट चीन बचा है। हाँ, चीन के बाद बात कर लेते हैं। चीन के साथ में भारत के 5 राज्य सीमा बनाते हैं, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। लद्दाख हो गया, ठीक है। तो ये वाला जो इलाका है आपका, ठीक है, ये पूरा इलाका आपका नंबर फर्स्ट लद्दाख हो गया, फिर हिमाचल प्रदेश, ये नंबर 2 पे हिमाचल प्रदेश, क्योंकि ये पूरा चीन का इलाका है, हिमाचल प्रदेश सीमा बना रहा है। फिर ये रहा उत्तराखंड, उत्तराखंड सीमा बना रहा है, बीच में फिर नेपाल वाला इलाका आ गया, इसलिए फिर यहाँ से चालू हो रहा है, ठीक है, फिर यहाँ से इस तरह से चलता है। तो नंबर 4 पे अपन बात करें तो सिक्किम हो गया, फिर भूटान आ जाता है, भूटान के बाद में फिर चीन की सीमा चालू हो जाती है, तो नंबर 5 पे अरुणाचल प्रदेश आ जाता है आपका। देखो ये लद्दाख रहा, लद्दाख की सीमा पाकिस्तान के साथ, सॉरी चीन के साथ लगती है, हिमाचल प्रदेश की लगती है, फिर आपकी उत्तराखंड की, मैं लाइन से बता रहा हूँ, उत्तराखंड की लगती है, नेपाल आ गया, इसके बाद सीधा यहाँ से देखें तो फिर सिक्किम बनाएगा, ये रहा सिक्किम वाला एरिया, फिर भूटान देश आ जाता है, इसको छोड़ दे, यहाँ से अरुणाचल प्रदेश बनता है, तो नंबर 5 पे अरुणाचल प्रदेश आपका आ जाता है। तो यहाँ से देखें तो भारत की जो स्थिति विस्तार से जितने भी इम्पोर्टेंट और मतलब क्वेश्चन बन सकते थे तो वो सारे लगभग इन्हीं से बनते हैं कि कौन सा देश किस देश के साथ में किस प्रकार की सीमा लगेगी और कितने राज्य जुड़े हैं, निम्न में से कौन सा राज्य नहीं जुड़ा है। तो स्थिति विस्तार वाला जो टॉपिक है वो यहाँ से कंप्लीट करवा दिया गया है। स्थिति विस्तार वाला जो है वो अपन ने कंप्लीट कर लिया है। अब हम बात करेंगे जो हिमालय का विभाजन है उसकी बात करेंगे, या भारत के जो प्रमुख दर्रे हैं उसके नेक्स्ट टॉपिक पे अपन बात करते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।